खबर जामतारा से है जहांके श्रितमडी में कोरोड़ा संक्रमित मरीज़ के गाउं में सैनिटाइज करने के स्वास्तिकरम्यों पर ग्रामिनों ने हमला कर दिया इसमें चाज स्वास्तिकरम्यों खायल हो गये। को कहा इस बात की जानकारी महिलाओं ने पारिजनों को दी बाद में मौके पर पहुँआँ कर कर्मचारियों के प्रिटाई कर दी गई हाला की बाद में मौके पर पहुँआँची पुलिस ने लोगों को समझा भुजा कर मामला शान्त कराया तो ये देखे किस तरह से COVID-19 अस्पतार ले जाय जा रहा था महिलाओं को लेकिन इसे बीच दो महिलाओं की तबियत बिगडी वमिट हुआ काड़ी में और उनी महिलाओं से उसे साफ करने को कहा गया जिसके बाद परिशनों को इसकी जानकारी दी गई और फिर स्वास्त कर्म पर हमला कर दिया गाउवालों ने लाटी और डंडे से पटाई की गई स्वास्त कर्मचारियों की जिसमें घायल हुए हैं चार स्वास्त कर्मी कंभी रूप से पलिस ने हाला कि बाद में पहुँचकर मामला शान्द कराया लेकिन यह जीब खरीब मामला ग्रामडों ने बताएं कि कुछ महिलाओं को COVID-19 अस्पताल ले जाए जा रहा था भरती कराने के लिए और इसी बीच दो महिलाओं की तबद बिगड़ गई गाड़ी में जिनमें से दो महिलाओं ने वॉमिट भी किया गाड़ी में लेकिन इसे साफ करने के लिए उन ही महिलाओं को कहा इपने परिशनों को सूचना दी और फिर ग्रामीन भड़ाक उठे और स्वास्तिकर्मियों की पिटाई कर दी और फोन लाइन पर हमारे साथ सायोगी देवेश जुड़ेवे हैं जाम ताड़ा से देवेश क्या है ये पूरा मामला और फिलहाल क्या आपडेट असमामले में पिलहाल जो है ग्रामीनों पर फियार कर दिया गया है पूरा मामला ये है कि मंगलवार को जो है पुल छे कोरोना पोजियोटिव कुंदी से जाम तड़ा कोविडर स्था लाया गया था उसी दौरान जो है दो महिलाओं को उल्टी हो गया था एम्बूलेंस में उल्टी होने ने के बूज है चालक और प्र चालक के दोएन महिलां वे साफ करवाया गय मूल जब तो ने बता दिया आपने पर टलक में प्र इस पर दो गया वह उसके वाद जब लाने गई थी सेनेटाइज करने और दो और पोजेटिव मरीज को लाने जब कोविड टीम के गई उसी समय अग्रोसी ग्राविनों ने इन लोगों पर हमला कर दिया जी फिलहाल जो स्वास्तकर्मी घायल हुए है उनकी हालत कैसी है एक को काफी चोट आई है उसके सीर में गंभी चो